ये है class 10 geography chapter 8 types of agriculture in India का लास्ट लेक्चर है। इसमें हम पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ क्रॉप्स। जो फूड क्रॉप्स हैं उसके क्लासिफिकेशन के बारे में पढ़ेंगे कि वो किस टाइप से किस बेसिस पर डिवाइड है। Based on season of growth, पहले तो हम देखते हैं उसको डिवाइड किया गया है सीज़न के हिसाब से। ठीक है, सीज़न के बेसिस पर डिवाइड किया गया है कि किस सीज़न पे, जो समर सीज़न में क्रॉप्स है तो उन्हें क्या कहते हैं, विंटर सीज़न की क्रॉप्स को उन्हें क्या कहते हैं, और जो उन दोनों के बीच में क्रॉप्स ग्रो हो रही हैं उन्हें क्या कहते हैं। ठीक है, कौन कौन सी हैं? पहली है खरीफ, राबी एंड जैद। पहली है खरीफ क्रॉप, राबी और जैद। ये तीन क्रॉप हैं जो सीज़न के बेसिस पर डिवाइड किया गया है। खरीफ क्या है? Grows during monsoon season. Kharif crops वो क्रॉप्स हैं जिन्हें मानसून के सीज़न में ग्रो किया जाता है। ठीक है, ये कब ग्रो होती है? मानसून के टाइम पर, जिस टाइम पर। और इसमें कौन सी क्रॉप ग्रो होती हैं? जिन क्रॉप्स को ज़्यादा पानी चाहिए होता है उन्हें ग्रो होने के लिए। Seeds are sown in April and May. Seeds कब बोया जाता है? अप्रैल और मई में। ठीक है, अप्रैल और मई के मंथ में सीड्स को सोन किया जाता है, मीन्स उसको बोया जाता है। हार्वेस्ट कब किया जाता है? अक्टूबर नवंबर में। अक्टूबर नवंबर में ये जो क्रॉप्स है वो पक कर तैयार हो जाती हैं, मीन्स वो तैयार हो गई हैं, अब ग्रेन्स के फॉर्म में हो गई हैं, तो उसे हार्वेस्ट कर लिया जाता है, मीन्स उसकी कटाई कर ली जाती है। कब? अक्टूबर नवंबर में। खरीफ क्रॉप की को कब सोन किया जाता है सीड्स? अप्रैल मई में। और हार्वेस्ट कब किया जाता है? अक्टूबर नवंबर में। इसमें कौन कौन से आते हैं? जैसे राइस है, मेज़, जौर, बाजरा, कॉटन, जूट, ग्राउंडनट, मूंग। मूंग क्या है? ये पल्सेस है, दाल है। इसमें और आता है उड़द। ठीक है, ये पल्सेस में है जो खरीफ क्रॉप में आता है, खरीफ सीजन में ग्रो होता है। खरीफ क्या है समझ आ गया। दूसरा देखते हैं राबी। राबी क्रॉप में sown in October November and harvested in March April. Rabi क्या है? अक्टूबर नवंबर में सीड लगाए जाते हैं, सीड को बोया जाता है। कब? अक्टूबर नवंबर में। और उसे हार्वेस्ट कब किया जाता है इस क्रॉप को? मार्च या अप्रैल मंथ में। ठीक है, विंटर सीजन में होता है। विंटर सीजन में ये कब की है? मॉनसून सीजन की। राबी क्रॉप विंटर सीजन की। विंटर सीजन में ये कहाँ पर ऐसे क्रॉप्स ग्रो होते हैं? North western part of Ganga plains. Ganga plains क्या है? जहाँ से गंगा रिवर बह रही है, फ्लो कर रही है, जैसे ये एरिया है, ये गंगा रिवर है, तो गंगा रिवर के जो बगल का एरिया है, इधर इधर साइड का, ये क्या है? ये गंगा प्लेन्स कहते हैं। तो गंगा प्लेन्स का नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट जो है वहाँ पर रबी क्रॉप्स को ग्रो किया जाता है। और coastal plain of Tamil Nadu, Tamil Nadu का जो कोस्टल प्लेन है, मीन्स जो समुद्र के साइड का जो एरिया है, वहाँ पर रबी क्रॉप्स को ग्रो करते हैं। रबी क्रॉप्स में जो मेन क्रॉप है वो क्या है? वीट है। रबी में मेन क्रॉप है वीट, और क्या है? बार्ले, ग्राम, ऑयल सीड्स, ये सब क्या है? ऑयल सीड्स में मस्टर्ड है, लाइन सीड है, रैप सीड है। ये किस में आता है? ये ऑयल सीड में आता है। ये सब कैसी हैं? ये रबी क्रॉप की हैं क्रॉप्स। फिर है जैद। जैद क्रॉप क्या है? Zaid between rabi and kharif. Rabi season और खारिफ के बीच में इसको ग्रो किया जाता है। ठीक है, मीन्स राबी क्रॉप और खारिफ क्रॉप के पहले। ठीक है, मार्च, अप्रैल और मई में, मार्च, अप्रैल और मई में इसे ग्रो किया जाता है। और क्या ग्रो होते हैं? वेजिटेबल्स ग्रो करते हैं, उसे जैद क्रॉप कहते हैं, जैद सीजन। कौन कौन से वेजिटेबल्स? जैसे वाटरमेलन है, कुकुम्बर है, पोटैटो, टोमेटो, लेडी फिंगर, ये सब ग्रो करते हैं। कौन सी क्रॉप में आते हैं ये? जैद क्रॉप में, या इसे हम जैद सीजन भी कहते हैं। बोरो इन वेस्ट बंगाल, जैद को वेस्ट बंगाल में बोरो कहते हैं। वेस्ट बंगाल में जैद को क्या कहते हैं? बोरो कहते हैं। राइस वेस्ट बंगाल और तमिलनाडु। देखिए नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में और कोस्टल प्लेन तमिलनाडु के, तो कब ये होता है? राबी क्रॉप है ये। और राबी क्रॉप कब? विंटर सीजन की क्रॉप है, यहाँ पर ग्रो होती है। लेकिन वेस्ट बंगाल और तमिलनाडु में, वेस्ट बंगाल <coughs> और तमिलनाडु में जायद सीजन में भी राइस को ग्रो किया जाता है। ठीक, क्योंकि यहाँ पर पानी बहुत होता है, मीन्स रेनफॉल के थ्रू यहाँ पर वाटर सफिशिएंट होता है और टेम्परेचर भी मेंटेन रहता है, मीन्स बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं होती है, इस वजह से यहाँ पर इस टाइम पर भी राइस को ग्रो कर लेते हैं।
समझ में आ गया? खारिफ क्रॉप क्या है? जो मॉनसून सीजन में ग्रो किया जाता है। सीड को सोन करते हैं अप्रैल मई में, हार्वेस्ट अक्टूबर नवंबर में किया जाता है। कौन कौन से आते हैं क्रॉप? राइस, मेज, जौर, बाजरा, कॉटन, जूट, ग्राउंडनट, पल्सेस में मूंग और उड़द। राबी में अक्टूबर नवंबर में सोन किया जाता है, मार्च अप्रैल में हार्वेस्ट किया जाता है। विंटर सीजन में गंगा प्लेन के नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में और तमिलनाडु के कोस्टल प्लेन में इन राबी क्रॉप्स को ग्रो करते हैं। राबी क्रॉप्स में वीट, बार्ले, ग्राम और ऑयल सीड्स आते हैं। जाद में, जाद राबी और खारिफ क्रॉप के बीच का है, उस राबी और खारिफ सीजन के बीच का है। मार्च अप्रैल में मंथ में वेजिटेबल्स ग्रो करते हैं, जैसे watermelon, cucumber, potato, lady finger, tomato, ये सब ग्रो करते हैं। वेस्ट बंगाल में बोरो कहते हैं जाद को, और वेस्ट बंगाल तमिलनाडु में जाद के टाइम पर मीन्स मार्च अप्रैल मई के टाइम पर भी राइस को ग्रो कर लेते हैं। समझ में आ गया? ये सीज़न के बेसिस पर, ग्रोथ के बेसिस पर इसे क्लासिफाई किया गया है एग्रीकल्चरल क्रॉप्स को। समझ आया? नोट कर लीजिए। नेक्स्ट है एग्रीकल्चर क्रॉप का classification based on the use of crops. Crops को जिस तरह से यूज़ कर रहे हैं उसके हिसाब से, उसके बेसिस में इसको क्रॉप को डिवाइड किया गया है। जैसे फूड क्रॉप्स, फूड क्रॉप्स किसे कहते हैं? सीरियल्स और पल्सेस को। ये कैसा फूड है? स्टेपल फूड है। स्टेपल फूड मीन्स ज़्यादातर लोग जो है वो इसी को खाते हैं, ठीक है। मीन्स ज़्यादातर लोग किसे यूज़ करते हैं? सीरियल्स को और पल्सेस को। सीरियल्स में आता है राइस, वीट, मेज़, जौर, रागी, ये सब किस में आता है? सीरियल्स में आता है। पल्सेस में आता है मूंग, उड़द और अरहर की दाल जो होती है, ठीक है, ग्राम, ये सब किस में आते हैं? पल्सेस में आते हैं। ठीक क्या है ये? फूड क्रॉप्स है जो स्टेपल डाइट में, स्टेपल फूड भी कहते हैं इन्हें, सीरियल्स और पल्सेस को, ठीक है। फिर आते हैं कैश क्रॉप्स। कैश क्रॉप्स ऐसे क्रॉप होते हैं जो मेनली सेल के लिए ग्रो किए जाते हैं, बेचने के लिए। ये क्रॉप्स इंडस्ट्रीज़ में रॉ मटेरियल की तरह यूज़ होते हैं। जैसे कॉटन है, जूट है, उसे हम या शुगर केन, उसे हम नॉर्मली यूज़ नहीं कर सकते हैं। कॉटन है, जब ये इंडस्ट्री में जाता है तो उससे क्लोथ्स बन के आते हैं। जूट है, वो जाता है तो उससे जो बोरे होते हैं, है ना, थैले होते हैं, ये सब बन के आते हैं। शुगर केन से शुगर बनती है, जैगरी बनती है। ये सब किससे? शुगर केन से बनता है, ये इंडस्ट्री में जाता है, वहाँ से बनता है। तो जो क्रॉप्स बेचने के लिए होती हैं, मेनली बेचने के लिए, और वो इंडस्ट्री में रॉ मटेरियल की तरह यूज़ किया जाए, उसे कैश क्रॉप्स कहते हैं। ठीक है। बेवरेज क्रॉप्स, बेवरेज क्रॉप्स उन्हें कहते हैं जो ड्रिंक की तरह यूज़ करते हैं, जैसे टी और कॉफ़ी है। ठीक है, नॉन स्टिमुलेटिंग ड्रिंक है, मीन्स वाटर की तरह इसको ड्रिंक नहीं करते हैं। लेकिन बेवरेज क्रॉप्स किसे कहते हैं? जिसे हम ड्रिंक करते हैं, जैसे टी है और कॉफ़ी, इसे बेवरेज क्रॉप्स कहते हैं। फाइबर क्रॉप्स, फाइबर क्रॉप्स जिससे फैब्रिक्स बनते हैं, फाइबर क्रॉप्स उन्हें कहते हैं जिनसे फैब्रिक्स बनते हैं, जैसे कॉटन है, जूट है, इससे क्या बन के आते हैं? क्लोथ्स बन के आते हैं, है ना, फैब्रिक्स बन के आते हैं, थ्रेड्स बनते हैं, तो इसे क्या कहते हैं? फाइबर क्रॉप्स कहते हैं। नेक्स्ट है ऑयल सीड्स। ऑयल सीड्स किसे कहते हैं? ऐसे सीड्स, ऐसे क्रॉप्स जिससे ऑयल हमें मिलता है, जैसे मस्टर्ड है, मीन्स सरसों है, उससे हमें तेल मिलता है। ग्राउंड नट, मूंगफली है, तो उससे तेल मिलता है, ऑयल मिलता है। सनफ्लावर के सीड से ऑयल मिलता है। लाइन सीड, लाइन सीड को हम अलसी कहते हैं, ठीक है। कैस्टर सीड को आरंडी कहते हैं। तो इन सब से हमें क्या मिलता है? ऑयल मिलता है। इसे हम ऑयल सीड्स की कैटेगरी में रखें। फिर प्लांटेशन क्रॉप्स, प्लांटेशन क्रॉप्स किसे कहते हैं? ऐसे जो कैश क्रॉप्स हैं उसे अगर लार्ज स्केल में कल्टीवेट किया जाए, लार्ज स्टेट्स में, स्टेट्स हम बताए थे जो 40 हेक्टेयर से ज़्यादा में कल्टीवेशन किया जाए तो उसे स्टेट्स कहते हैं। ठीक है, तो प्लांटेशन क्रॉप्स क्या है? जो कैश क्रॉप्स हैं उनका कल्टीवेशन ज़्यादा किया जाए, इस लार्ज स्टेट्स में किया जाए तो उसे प्लांटेशन क्रॉप में रखते हैं। जैसे कॉटन, जूट, शुगर केन, ये सब किस में आता है? टी, कॉफ़ी, रबर, ये सब प्लांटेशन क्रॉप्स में आता है। फिर स्पाइसेस, स्पाइसेस में है कार्डमम, इलायची, ब्लैक पेपर जिसे काली मिर्च कहते हैं, टर्मरिक, हल्दी, एनिसीड सौंफ को कहते हैं, कैरम सीड अजवाइन को कहते हैं। ये सब किस में आते हैं? स्पाइसेस में आते हैं। कोरिएंडर सीड जो होता है वो भी किस में आता है? स्पाइसेस में आता है। समझ में आ गया? ये जिस तरह से क्रॉप को यूज़ किया जा रहा है उस बेसिस पर क्रॉप्स को डिवाइड किया गया, उस बेसिस पर क्रॉप्स को रखा गया। फूड क्रॉप्स सीरियल्स और पल्सेस को कहते हैं।
कैश क्रॉप में आता है cotton, jute, sugar cane. Beverage crops में टी, कॉफ़ी। फाइबर क्रॉप्स में कॉटन, जूट। ऑयल सीड्स में mustard, groundnut, sunflower, linseed, castor seeds. Plantation crops में जो कैश क्रॉप्स को लार्ज स्केल में कल्टीवेशन किया जाए। स्पाइसेस में cardamom, black pepper, turmeric, aniseed, carom seed, coriander seeds, ये सब किस में आते हैं? स्पाइसेस में आते हैं। ये क्रॉप समझ में आया, इसे नोट कर लीजिए। Chapter-8 कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट लेक्चर में हम Chapter-9 स्टार्ट करेंगे। Thank you for watching this lecture.